अनसर्टन क्या है? तीन गुणों की दुनिया है, तीन ही गुणों की रहेगी। समय है, समय ही रहेगा, शरीर है, शरीर ही रहेगा। पैदा हुए हो, जियोगे, मरोगे, उसमें अनिश्चित क्या? अनिश्चित तो कुछ भी नहीं है। दिक्कत यह है कि अहंकार को कुछ सुनिश्चित चाहिए, क्योंकि भीतर ही भीतर वो डरा हुआ है, कहीं ना कहीं वो जानता है कि वो गलत है, बल्कि वो नहीं है। तो वो अपने लिए अपनी नज़र में एक सुनिश्चित, एक सर्टेन कोना खोजना चाहता है। उस कोने के संदर्भ में तुम्हें सब कुछ अनसर्टेन लगता है, वरना अनसर्टेन क्या है? बात को समझो। तुम ये मत कहो कि जिंदगी अनिश्चित है, अप्रत्याशित है, अनपेक्षित है। नहीं, तुम पहले ये बताओ कि ये शब्द ही तुम्हारे मन में आया क्यों? तुम्हें जिंदगी पूर्व नियोजित सुनिश्चित चाहिए क्यों? तुम्हें इसलिए चाहिए क्योंकि तुम ऐसे नहीं हो जो हर स्थिति में सम और स्वस्थ रह पाएगा, क्योंकि तुम झूठ हो। सच की पहचान क्या होती है? वो मिटता नहीं, वो टूटता नहीं। झूठ की पहचान क्या होती है? कि वो कुछ खास परिस्थितियों में ही वैध, कायम, वैलिड रह सकता है। परिस्थितियाँ बदल दोगे तो वो कायम नहीं रह पाएगा, वो चूर हो जाएगा। तो इसलिए तुमने अपने चारों ओर बड़ी मेहनत करके कुछ कृत्रिम परिस्थितियाँ जमा करी हैं। उन कृत्रिम परिस्थितियों के भीतर तुम जब तक हो तब तक तो तुम बचे हुए हो, तुलनात्मक रूप से। बचे तो तब भी नहीं हो, पर तब तक तुम तुलनात्मक रूप से सुरक्षित हो जब तक उन कृत्रिम परिस्थितियों के भीतर हो। उन परिस्थितियों को एक धक्का लगा, वो गिरी कि तुम्हारी हालत खराब हो जाती है, पता है कि अब तुम पर खतरा आ गया। इसलिए तुम चाहते हो कि बाहर सर्टेनिटी रहे, इसलिए तुम चाहते हो कि बाहर जो वो कृत्रिम परिस्थितियाँ हैं वो कायम रहे। उदाहरण के लिए तुम इज्जतदार आदमी हो अपनी नज़र में, अभी इज्जत जो भी चीज़ होती है, तुम इज्जतदार कैसे हो? तुम अपनी इज्जत करते हो इसलिए तुम इज्जतदार हो। तुम इज्जतदार ऐसे हो कि दुनिया तुम्हारी इज्जत करती है।
तो अब तुम क्या करोगे? अब तुम ये करोगे कि तुम किसी अनजानी जगह पर जा रहे हो जिसका तुम्हें पहले से ही कुछ पता नहीं, तो तुम अपने साथ अपने छह आदमी लेकर जाओगे ताकि उस जगह पर तुम्हें और कोई इज्जत दे रहा हो ना दे रहा हो, ये छह आदमी तुम्हें इज्जत देते रहें और ये छह आदमी बाकियों को ही बोलते रहें कि ये बड़े साहब हैं, बड़े इज्जतदार हैं, इन्हें इज्जत देते रहना। ये तुम क्या कर रहे हो? तुमने अपने इर्द गिर्द तुम्हें इज्जत देने वालों का एक जमावड़ा तैयार करा है जिसमें मान लो साठ लोग हैं। तुम इसी के भीतर रहते हो, जब तक तुम इसके भीतर हो तुम क्या कहलाते हो? इज्जतदार। अब तुमको ये स्थिति सर्टेन माने तय माने निश्चित करके रखनी है, ही बनी रहे मैं कैसा रहूँ? दिली दिल में जानते हो इज्जतदार तो तुम कुछ, कुछ भी नहीं हो, क्या है इज्जतदार में? इज्जत पूरा जो ये सिद्धांत है वही अजीब सा है, इसमें कुछ रखा नहीं, खोखली बात। ठीक है, तो अब तुम डरते हो कि कहीं स्थितियाँ इस प्रकार न बदल जाएँ कि मैं बेइज्जत हो जाऊँ। अब तुम हर तरह की कोशिश करोगे स्थितियों को अपने अनुसार सर्टेन माने निश्चित करने की, वो कर नहीं पाओगे। हम्म, बेइज्जत तो तुम तभी हो जाते हो जब तुम इज्जत पाने की कोशिश करते हो, वही क्षण हो गया बेइज्जती का। ये समझ में आ रही बात? और एक आदमी ऐसा हो सकता है जो अपनी ही नजर में सम्माननीय हो गया। क्यों? क्योंकि वो सब मानव प्रतिमानों के अतीत हो गया, तो वो अतिशय सम्माननीय हो गया, उसका मान ही अब मापा नहीं जा सकता। अब उसको जरूरत पड़ेगी क्या अपनी इज्जत, अपना सम्मान सुनिश्चित करने की? वो तो बेखौफ बेखटके कहीं भी घूमेगा फिरेगा, वो कह रहा है कोई इज्जत दे ना दे हमें क्या फ़र्क पड़ता है, हम तो अपनी नज़र में जान गए सो हमको आत्मज्ञानी है, हमें कोई दूसरा क्या इज्जत देगा, हमारा मान कोई दूसरा क्या करेगा, जिसका मान कोई दूसरा नहीं कर सकता उसका अपमान कोई क्या करेगा। समझ में आ रही बात? झूठ को ज़रूरत पड़ती है बचाव की, सुरक्षा की, क्योंकि वो झूठ है, क्योंकि वो है ही नहीं, क्योंकि वो कुछ विशेष परिस्थितियों में ही कृत्रिम रूप से बचा रह सकता है बस। उसको तुम खुले आसमान में छोड़ दोगे तो वो मिट जाएगा। जैसे कि तुमने जून की गर्मी में फ्रीजर में बर्फ जमा रखी हो, वो बहुत परेशान रहती है, बिजली तो नहीं कटने वाली आज, बिजली तो नहीं कटेगी। और बिजली कटना तो फिर भी छोटी बात है, कहीं तुमने कह दिया नहीं आज ना दोपहर में थोड़ा सड़क पे टहलने चलेंगे अपन दोनों साथ में, वो दिल का दौरा आ जाएगा बर्फ को, क्योंकि वो कायम ही रह सकती है बस कुछ सुनिश्चित विशेष सुरक्षित परिस्थितियों में, और वो परिस्थितियाँ बहुत मेहनत मांगती हैं।
बाहर 45 डिग्री है, अंदर तुमको रखना है शून्य से दस डिग्री नीचे, बहुत मेहनत लगेगी। हम ऐसे ही हैं, अहंकार ऐसे ही है, इसीलिए वो इतनी मेहनत करता है। अहंकार जून में फ्रीजर में जमी बर्फ की तरह है। जब तक फ्रिज है, जब तक बिजली है, जब तक बिजली का बिल दिया जा रहा है, तब तक तो अहंकार बचा रह सकता है। इसलिए तो अहंकार जीवन भर मेहनत करता रहता है। और जहां वो खुली हवा में, खुली आकाश के नीचे आया नहीं कि पिघल गया, मिट गया, झूठ दिख गया, तुम थे ही नहीं, तुम कृत्रिम थे, तुम्हें जबरदस्ती बनाया गया था, तुम नित्य हो ही नहीं सकते, तुम पल दो पल के हो, इसलिए तुम असुरक्षित हो। अब या तो तुम मान लो कि तुमने फिलहाल अपना जो हाल बना रखा है वो झूठा है, हम्म, और स्वेच्छा से गल जाओ, पिघल जाओ, या फिर तुम कोशिश करते रहो कि नहीं मैं फ्रिज में जितने दिन तक चल सकता हूँ चलूँ, जितने दिन चल सकता हूँ चलूँ। बहुत लोग ऐसे ही फ्रिज की बर्फ़ की तरह साठ अस्सी साल चल भी जाते हैं, हम्म, उसके बाद सीधे वो चिता की आग में पिघलते हैं। सोचो, बर्फ़ की अर्थी निकल रही है, हम्म, क्योंकि उसको जलाने वाली आग तो बर्फ़ के भीतर ही मौजूद है ना, कितने दिन फ्रिज में रहेगी, कभी ना कभी तो टूटेगी। हम्म? जितनी कम सुरक्षा की मांग कर सके जी सको उतना अच्छा। हम्म? जितना कम तैयारी और बंदोबस्त के साथ जी सको उतना अच्छा। जितना तुमको अपने चेहरे पर कम लिपापोती करनी पड़े उतना अच्छा। जितना तुम विशेष परिस्थितियों की कम मांग करो उतना अच्छा। मिल गया तुमको बिजनेस क्लास फ्लाइट में, ठीक है चले जाओ, काय को मना करना है। लेकिन ऐसे मत हो जाना कि रेल के जनरल डब्बे में चलने लायक ही नहीं बचे। कोई दिन लाडू, कोई दिन खाजा, कोई दिन फाकम फाका जी। ये मत हो जाना कि अगर फ्रीजर तुम्हें किसी ने बाहर निकाल दिया तो तुम बिलख रहे हो, कलप रहे हो और बर्फ की तरह फिर रो रहे हो, पिघलते ही जा रहे हो, पानी ही पानी। ये नहीं होना चाहिए। जिस शान से तुम बिजनेस क्लास में बैठो उतनी शान से जनरल के भीड़ भरे डब्बे में खड़े भी हो जाओ। वो शान तुम्हारी अपनी होनी चाहिए, बिजनेस क्लास की नहीं होनी चाहिए। वो बिजनेस क्लास की अगर शान है तो जनरल के डब्बे में गायब हो जाएगी।
हम्म? जितनी शान से महंगे कपड़े पहनो उतनी शान से नंगा खड़ा होना भी आना चाहिए। कपड़ों की शान नहीं होनी चाहिए, कपड़े शानदार लगने चाहिए क्योंकि तुम्हारे ऊपर है। ये बात बहुत अलग है। हम्म?